जू गए होगे आप घूमने जहाँ पे जानवर रहते हैं, सबसे खतरनाक कौन लगता है? शेर। लेकिन सोचो शेर आपकी तरफ मुस्कुरा के देखे और प्यार से अपने पास बुलाए। आपने भी दोस्ती का हाथ बढ़ाया और पिंजरे में कदम रख दिया। इसके बाद क्या होगा, जवाब देने के लिए bollywood ने एक फिल्म बनाई है। शिकार है, शिकारी है, लेकिन कौन क्या है वो पता लगाना आपकी जिम्मेदारी। Darlings on Netflix, Alia Bhatt after Gangubai एक नया पटाखा लेकर आई हैं और इस बार सीधा ओटीटी के रास्ते आपके घर के अंदर। कहानी एक लव ट्रायंगल की है, पति पत्नी और वो वो कौन, मार धाड़ लात घुसा मुक्केबाजी, बोले तो डोमेस्टिक वायलेंस। इधर आदमी के चेहरे पे मुस्कान तो उधर हीरोइन के चेहरे पे चोट के निशान, बोले तो जिसको समझा हीरो वो साला निकला जीरो। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि कहानी का विलन मिस्टर पति खुद किसी और के हाथों में पड़ी कठपुतली बन गया। जितना चाहे नचा लो, जैसा चाहे घुमा लो, थप्पड़ लात घुसे, इवन क्रिकेट बैट, चौका छक्का कुछ भी मारो। अब एक कमाल की बात बताऊं, कहानी की हीरोइन का है एक बड़ा अजीब सा सपना, बदन पे लाल फैशन वाले कपड़े और मुंबई के बीचों बीच घर हो पूरा इसका अपना। अब मैं सवाल पूछूंगी आपसे, वो जू वाले शेर के पिंजरे से आपको क्या लगा सिर्फ इंसान का खून बाहर निकलेगा? गलत। इस बार पिंजरे से इंसान बाहर निकला एकदम फिट एंड फाड़ू, लेकिन शेर जो अंदर था वो ऐसे गायब हुआ जैसे कोई जादू। How is this possible? शिकारी खुद शिकार कैसे बना? फिल्म देखो बॉस, फिल्म देखो। इंसान से खतरनाक जानवर कोई दूसरा नहीं होता। darlings क्यों देखनी चाहिए? सीधा जवाब, फाइनली कुछ नया मिलेगा। bollywood में डार्क कॉमेडी जैसा जॉनरा जिसमें हंसते हंसते डर लगे, ऐसा प्रोजेक्ट बनाने की हिम्मत बहुत कम लोग करते हैं। सही गलत में से चुनना सबके लिए आसान होता है, लेकिन जब दो गलत में से किसी एक को चुनने को बोला जाए तब आपके दिमाग का असली टेस्ट शुरू होता है। बस वही एग्जाम के जैसी है ये फिल्म। कहानी एकदम सिंपल है, कुछ ऐसा यूनिक नहीं जो आपने पहले ना देखा हो, लेकिन हाँ उस कहानी को जिस तरीके से प्रेजेंट किया गया है विद कॉमेडी एंड सरप्राइजेस, वो दो घंटे आपको पकड़ के रखेगा। जैसे हसीन दिलरुबा में क्लाइमैक्स एकदम Shocking और सरप्राइजिंग टाइप का था, वैसा यहाँ कुछ भी नहीं है। तो ये गलतफहमी रख के फिल्म मत देखिएगा वरना डिसअपॉइंट हो जाएंगे। लेकिन darlings का क्लाइमैक्स एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जरूर देगा, ऐसा जो आप भूल नहीं पाओगे। वहां तक पहुंचने का रास्ता टेढ़ा मेढ़ा है क्योंकि बीच बीच में कुछ अनएक्सपेक्टेड सरप्राइजिंग मोमेंट्स आते रहेंगे। गलती से भी ये सोचकर कि इस फिल्म में दो हीरोइंस हैं तो नाच गाना ग्लैमर के अलावा और कुछ नहीं मिलेगा, darlings को इग्नोर मारने का पाप मत करिएगा। फिल्म इसके ठीक उल्टा है, ना तो गाना बजाना और ना ही ग्लैमर बाजी, ओनली स्ट्रॉन्ग मैसेज और एक मजेदार कहानी जो प्रिडिक्टेबल जरूर है, लेकिन सबकी एक्टिंग परफॉर्मेंस आपको एंड तक देखने को मजबूर कर देगी। हाँ, लेकिन एक चीज आपका मूड जरूर ऑफ कर सकती है, वो है फिल्म की स्पीड। स्क्रीन प्ले थोड़ा धीमा धीमा है, जिसकी वजह से दो घंटे की फिल्म तीन घंटे में खत्म हुई ऐसा लगेगा। बाकी alia bhatt को इस फिल्म में देखकर अगर आप एक bollywood सपोर्टर हो तो आपके दिल में सेटिस्फेक्शन जरूर फील होगा। इस फिल्म में उनके अंदर दो लोग रहते हैं और दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग अलग, और एक ही फिल्म में इतना एक्टिंग वेरिएशन लाना कोई मामूली चीज नहीं। alia bhatt की बेस्ट परफॉर्मेंस तो नहीं, लेकिन कुछ नया एक्साइटिंग जरूर देखने को मिला है। Vijay Varma का स्ट्रॉन्ग जोन है नेगेटिव परफॉर्मेंस, और इस फिल्म में बंदे को देखकर स्क्रीन के अंदर घुस के पीटने का मन करता है, इतनी रियल एक्टिंग है इनकी। शेफाली मैम का सपोर्टिंग कैरेक्टर स्ट्रॉन्ग है, काफी सरप्राइजेस है इनकी कहानी में जिसके बिना darlings अधूरी रह जाएगी। तो बॉस मेरी तरफ से फिल्म को मिलेंगे पांच में से तीन स्टार्स। पहला तो शिकार वर्सेस शिकारी, कौन किस पे भारी, इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट। दूसरा नो रीमेक नो कॉपी, कुछ नया ट्राई करने की कोशिश विद डार्क कॉमेडी। तीसरा फिल्म के क्लाइमैक्स में एक स्ट्रॉन्ग मैसेज और उस तक पहुंचने का मजेदार रास्ता, जिसका क्रेडिट फिल्म से जुड़े लोगों की एक्टिंग को जाएगा।
नेगेटिव्स में स्लो धीमी स्पीड, वो थोड़ा सा बोरिंग लग सकता है। और दूसरा एक सस्पेंस फैक्टर, वो फिल्म से बिल्कुल गायब है। पूरी कहानी खुली किताब है, नो ट्विस्ट नो चालाकी। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.